नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी टाइम चैनल में। सब्सक्राइब करें स्टडी टाइम चैनल को अगले वीडियोस देखने के लिए। आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे जो उत्तराखंड की जो मुख्य झीलें या जो ताल हैं, ठीक है। पिछले पार्ट में मैंने आपको जो उत्तराखंड की जो प्रमुख नदियों और उनकी जो सहायक नदियाँ हैं उनके बारे में आपको बताया था। वो पार्ट मेरा जो था सेकंड पार्ट था और उससे पहले मैं फ़र्स्ट पार्ट बना चुका हूँ। तो आज का भी जो मेरा पार्ट रहेगा जो झीलें और जो ताल हैं उसको मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करूँगा, क्योंकि फ़र्स्ट पार्ट में मैं आपको कुमाऊं क्षेत्र के जो प्रमुख झीलें और जो ताल हैं उनके बारे में बताऊँगा और सेकंड पार्ट में मैं आपको गढ़वाल क्षेत्र के जो झीलें और जो ताल हैं उनके बारे में आपको बताऊँगा। फ्रेंड्स, तो आगे बढ़ते हैं। देखिए, हमारा जो देश है इसमें बहुत प्रकार की झीलें पाई जाती हैं, ठीक है, और अलग-अलग कंडीशंस में झीलों का निर्माण होता रहता है, ठीक है। तो बेसिकली मैं पांच आपको झीलों के नाम आपको बताऊंगा। देखिए, पहला है वॉल्केनिक LAKES जो होती हैं, मतलब जो ज्वालामुखी झीलें होती हैं, जैसे कि उदाहरण के लिए जो महाराष्ट्र में जो लोनार की जो झील है वो ज्वालामुखी के फटने से जो उसके बाद जो ज्वालामुखी शांत होता है, जो सॉलिडिफिकेशन होता है उसके द्वारा वहाँ पे पानी जब जमा होता है तो उसे ज्वालामुखी झील बनती है, ठीक है। उसके बाद है ग्लेशियल झील, कहने का मतलब है आपकी जो हिमानी झीलें होती हैं, जैसे उत्तराखंड की जो झीलें हैं बेसिकली सारी की सारी ग्लेशियल झील्स हैं, ठीक है। फिर है टेक्टोनिक जो LAKES होती हैं, विवर्तनिक झीलें हम जिसे हम कहते हैं, जैसे कि ये वूलर जो है कश्मीर का, वो largest fresh water lake in India है, ठीक है। तो ये विवर्तनिक झीलें हो गई। फिर उसके बाद है लेगून की झीलें, जैसे लेगून या अनूप झीलें आप कह लीजिए, जैसे उड़ीसा का जो चिल्का का जो झील है और आंध्र प्रदेश में कोलेरू झील है, ये लेगून झीलों के उदाहरण हैं। उसके बाद है एओलियन LAKES, ये मतलब जो वायुजनित झीलें होती हैं, जैसे राजस्थान का जो सांबर है और डीडवाना, पंचभद्रा और लूनकरणसर, ठीक है। ये कुछ जो झीलें होती हैं वो आपकी वायुजनित झीलें होती हैं, इनका निर्माण वायु के द्वारा होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं आप आपको एक चार्ट दिखा रहा हूँ, यहाँ पे एक टेबल है आपके सामने, चार्ट है। इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको जो उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र की जो प्रमुख झीलें हैं, ठीक है, उनके नाम बताऊंगा और उसके बाद ये कौन से कौन से डिस्ट्रिक्ट में हैं ये भी आपको बताऊंगा फ्रेंड्स। अच्छा, उसके बाद पहला स्टार्ट करते हैं नैनीताल। देखिए, नैनीताल डिस्ट्रिक्ट जो है यहाँ पे बहुत ही प्रमुख झील है और पर्यटन का केंद्र भी है और इसको ऋषि सरोवर के नाम से भी जाना जाता है। फिर उसके बाद है भीमताल, ठीक है, ये नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में है। बेसिकली ये एक त्रिभुजाकार टाइप का है और इसके जो सेंटर में, झील के जो सेंटर में एक द्वीप है, ठीक है, और ये सबसे बड़ा ताल है कुमाऊं क्षेत्र का, ठीक है। नेक्स्ट है नकुचिया ताल है, ये बेसिकली नौ कोनों वाला ताल कहलाया जाता है, ठीक है, और कुमाऊं क्षेत्र का ये सबसे गहरा ताल है नकुचिया ताल। इसको आप नोट कर लें और ये पेपर में बहुत बार पूछा गया है कि नौ कोनों वाला ताल कौन सा है या कुमाऊं क्षेत्र का सबसे गहरा ताल कौन सा है, ठीक है। उसके बाद है सात ताल, जो छोटे मोटे और कई तालों का जो समूह है, बेसिकली ये एक अश्वखुर के समान है, ठीक है। और इसमें बेसिकली पाँच ताल या फिर कह लीजिए कि पाँच कोनों वाला जो नम, नल दमयंती ताल भी इसमें है, ठीक है। और इसी में ही गरुड़ ताल भी आता है, राम लक्ष्मण सीता ताल भी आता है, ठीक है। तो ये है सात ताल है और बेसिकली यह नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। उसके बाद देखिए खुरपा ताल, सूखा ताल, मलवा ताल, सड़िया ताल तथा हरीश ताल, बेसिकली ये सारे के सारे आपके नैनीताल जिले में है, ठीक है। उसके बाद है गिरीताल। गिरीताल बेसिकली उधम सिंह नगर में है, ठीक है। उसके बाद है द्रोण ताल, ठीक है। द्रोण ताल उधम सिंह नगर काशीपुर, ठीक है, काशीपुर के ही पास में है। और गिरीताल और ये जो द्रोण ताल है ये बेसिकली काशीपुर में ही है, ठीक है। और मतलब जो द्रोण ताल है वो काशीपुर के थोड़ा सा नज़दीक है और गिरीताल बेसिकली काशीपुर में ही है, ठीक है। उसके बाद है सुकुंडा ताल, ठीक है। सुकुंडा ताल बेसिकली यह बागेश्वर में है। उसके बाद है तड़ाक ताल, तड़ाक ताल अल्मोड़ा में है, ठीक है। श्याम ताल, श्याम ताल और जो झिलमिल ताल है ये दोनों के दोनों आपके चंपावत जिले में है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था एक चार्ट। अब मैं आपको एक एक करके जो भी कुमाऊं की जो बेसिकली जो सबसे प्रमुख झीलें हैं उनके बारे में आपको एक्सप्लेन करता जाऊंगा, ठीक है। तो देखिए पहला है भीमताल, ठीक है। ये पिक्चर में आप देख रहे हो ये भीमताल है और इसके बीच में यहाँ पर एक टापू है, यहाँ पे एक्वेरियम है, ठीक है। बहुत ही विहंगम दृश्य है। यह जो ताल है बेसिकली काठगोदाम से कम से कम 10 किलोमीटर उत्तर और नैनीताल से कम से कम 22 किलोमीटर पूर्व, ठीक है। और यह बेसिकली नैनीताल जिले में ही है, ठीक है। और यह कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा झील है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा इसमें कि कुमाऊं का सबसे बड़ा झील कौन सा है, भीमताल। और या फिर ये आ सकता है इस टाइप से आ सकता है कि कुमाऊं का वह झील जहां पर टापू है, एक्वेरियम है, तो वह उसका नाम बताओ, तो आप बोलेंगे भीमताल, ठीक है। और इसकी जो लंबाई है बेसिकली 1674 मीटर है, ठीक है? और जो इसकी चौड़ाई है वो 447 मीटर है और गहराई जो है बेसिकली 26 मीटर के आसपास है, ठीक है? और इसके आसपास कम से कम तीन तरफ़ से यह पर्वतों से घिरा हुआ है, ठीक है? ओके, उसके बाद नकुचिया ताल है, ठीक है? यह जो ताल है बेसिकली यह नैनीताल जो है वहाँ से कम से कम 26 किलोमीटर है और भीमताल से जस्ट 5 किलोमीटर की दूरी पर है, ठीक है? और मैं आपको पहले बता चुका हूँ जो नकुचिया ताल है वो है कुमाऊं क्षेत्र का सबसे गहरी झील है, ठीक है? और इस झील की जो लंबाई है वो कम से कम 950 मीटर है और चौड़ाई 680 मीटर है। और गहराई देख लीजिए, जिसकी मैं बार बार बात कर रहा हूँ 40 मीटर के आसपास है, ठीक है? और इस झील को नौ कोनों का ताल भी कहते हैं। तो सवाल आ सकता है कि नौ कोनों का ताल कौन सा है, तो आप बोलेंगे नकुचिया ताल, ठीक है? और अगला है नैनीताल। देखिए नैनीताल की हम बात करें तो नैनीताल आ गया विहंगम दृश्य टूरिस्ट प्लेस, ठीक है? और नैनीताल जो है बेसिकली इसको ऋषि सरोवर भी कहा जाता है, ठीक है? और समुद्र तल से कम से कम 1937 मीटर की ऊंचाई पर है, ठीक है? और इसके चारों ओर सात पहाड़ियाँ हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल एक आता है हर बार पेपरों में, पीसीएस में या एसएससी के एग्जामों की, उत्तराखंड का जो नैनीताल जो झील है वो कितने पहाड़ियों से घिरा हुआ है, तो आप कहेंगे सात पहाड़ियों से घिरा हुआ है। मैं आपको उनके नाम बता देता हूँ, प्लीज आप नोट करें, याद कर लीजिएगा इसको। आयार पाथ, देवपाथ, हाड़ीवादी, चीना पीक, स्नो व्यू, आल मसरिया कांटा, ठीक है, और शेर का डांडा, ठीक है। यह सात पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, जिनमें सबसे ऊँचा चीना पीक या चाइना पीक है, ठीक है। और इसके जो दक्षिण पूर्वी भाग में बालिया नदी निकलती है, ठीक है, ओके। और इसकी जो पूरी लंबाई है वह है कम से कम 1430 मीटर है, ठीक। और जो इसकी चौड़ाई है वो चार सौ पैंसठ मीटर और गहराई देखिए 16 से 26 मीटर है। है ना ये कितना एक विहंगम दृश्य, मतलब इतनी हाइट पर कुदरत ने इतना ब्यूटीफुल लेक, पानी की सरोवर बनाई है, तो कुदरत का करिश्मा ही हम इसको कहेंगे। इतनी गहरी गहरी झीलें इतनी हाइट पे भी आपको देखने को मिलती है। और इस झील के साथ में एक पौराणिक कथा भी जुड़ी हुई है कि ऐसा मानना है लोगों का कि इस झील का जो निर्माण है वह शिव, भगवान शिव की जो पत्नी थी सती, उनके अश्रु से इसका निर्माण हुआ है और यहीं पर उनका जो नयन है वह गिरा था, ठीक है, जिस कारण से नैना देवी शक्तिपीठ मंदिर की यहाँ पर प्रतिष्ठा हुई है, ठीक है, और इसी कारण से इस नगर का नाम नैनीताल पड़ा। और उसके बाद अगला जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें आता है कि इसकी खोज किसने की थी, एक अंग्रेज था 1841 में, सीपी बैरन। ये आप नाम नोट कर लीजिए, पेपर में बहुत बार पूछा गया है कि नैनीताल की खोज किसने की थी, किस अंग्रेज ने की थी, और उस अंग्रेज का नाम है CP Barron. Okay, next next है सात ताल। देखिए सात ताल बेसिकली नैनीताल से 22 किलोमीटर है और भीमताल से कम से कम 4 किलोमीटर की दूरी पर है, ठीक है। और यह कुमाऊं का सबसे ब्यूटीफुल तालों में से गिना जाता है, ठीक है। यहाँ पर पहले सात झील थी, ठीक है, और अब जो है बेसिकली जो सात झील थी उसमें से मैक्सिमम अब सूख गई हैं, ठीक है। इसमें जो फेमस है वो नल दमयंती ताल है, ठीक है, गरुड़ या पन्ना ताल है, पूर्ण ताल है, लक्ष्मण ताल और राम सीता ताल है, ठीक है। अब बेसिकली सात ताल, देखिए सात ताल तो आपको एक साथ सात दिख नहीं सकते। बेसिकली होता क्या कि एक एक झील जो होती है, एक एक ताल जो होता है वो अंडरग्राउंड ही जो पानी के जो इनके अंदर कनेक्शंस हैं ये इनके द्वारा जुड़ा हुआ है, ठीक है। ओके, तो अगला बढ़ते हैं हम खुरपा ताल। देखो खुरपा ताल नाम से मालूम चला, खुर जो घोड़ा होता है उसके जो पैर होते हैं, मतलब जो उसके सब निचले का जो जो सॉलिड सा पार्ट होता है उसको खुर कहते हैं, ठीक है। तो खुरपा ताल बेसिकली अश्व के खुर के समान है, तो इसीलिए इसका नाम खुरपा ताल ही है, ठीक है। और ये नैनीताल से 12 किलोमीटर की दूरी पर है और 1633 मीटर लंबा है, 5 किलोमीटर चौड़ा है, ठीक है। और तीन तरफ से यह पहाड़ियों से घिरा हुआ है, ठीक है। और इसका जो आकार मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि एक जानवर के खुर के समान है, ठीक है, तो इसीलिए इसको खुरपा ताल कहते हैं। उसके बाद है द्रोण सागर, ठीक है। द्रोण सागर बेसिकली उधम सिंह नगर के जो काशीपुर है वहां से दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, ठीक है। और यहीं पर ये माना जाता है कि जो गुरु द्रोण थे उन्होंने अपने शिष्यों को धनुर्विद्या की शिक्षा दी थी, ठीक है। और जो गुरु द्रोण है उनकी प्रतिमा भी इस ताल के किनारे पर है, ठीक है। और बेसिकली ये एक धार्मिक दृष्टि से इस ताल का विशेष महत्व माना जाता है। फाइन।
उसके बाद है गिरी ताल, ठीक है। तो यह भी जो ताल है उधम सिंह नगर के काशीपुर के, ठीक है, रामनगर मोटर मार्ग से कम से कम ये तीन किलोमीटर की दूरी पर यह ताल है, ठीक है। और यहाँ पे बहुत से मंदिर आपको देखने को मिलेंगे। उन मंदिरों में जो विशेष हैं जैसे चामुंडा और संतोषी माता का, नागनाथ, ठीक है, या मनसा देवी का यहाँ पर मंदिर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो द्रोण सागर और गिरीताल बेसिकली उधम सिंह नगर ज़िले में है और काशीपुर के आसपास हैं। उसके बाद है झिलमिल ताल, ठीक है। ये जो ताल है बेसिकली चंपावत का जो टनकपुर है, ठीक है, और टनकपुर और ब्रह्मदेव से कम से कम पाँच किलोमीटर की दूरी पर है, ठीक है, और ये बेसिकली दो किलोमीटर के दायरे में है, ठीक है, और ये गोल रंग का ताल है और यहाँ पे अपने सीज़न में यहाँ पर बहुत से पक्षी जो हैं आपको देखने को मिलेंगे और मानसून सीज़न में इसकी आकृति जो है काफ़ी बढ़ती चली जाती है, ठीक है। तो चंपावत ज़िले में है, टनकपुर के आसपास। उसके बाद देख लीजिए श्यामला ताल, ठीक है, चंपावत ज़िले में ही है, ठीक है, और ये भी बेसिकली दो से तीन किलोमीटर के आसपास है, ठीक है। और बेसिकली इसका नाम श्यामला ताल इसलिए कि क्योंकि इसका जो रंग है इसके पानी का वो श्याम रंग का है, गहरा है, गहरा गाढ़ा काले रंग का है, ठीक है। और इसके आसपास बहुत सी पर्वतमालाएँ आपको देखने को मिल जाएँगी, ठीक है। और यहाँ पर कमल के फूल की जो है इसकी शोभा बढ़ाते हैं इस ताल की, ठीक है, ओके। और इसके आसपास भी आपको सबसे प्रसिद्ध एक मेला लगता है जिसे हम झूला मेला कहते हैं, ठीक है। और इसी ताल के किनारे जो स्वामी विवेकानंद थे उनका आश्रम स्थित है। वेरी इंपॉर्टेंट, कौन से ताल के किनारे स्वामी विवेकानंद का आश्रम है, तो आप नाम नोट कर लीजिए, श्यामला ताल और झूला मेला यहाँ का प्रसिद्ध जो एक्टिविटी है वो है। उसके बाद है तड़ाक ताल, ठीक है। और तड़ाक ताल जो बेसिकली अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट के चकुठिया से कम से कम 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, ठीक है। ये एक से दो किलोमीटर यह लंबा है, ठीक है, और 500 मीटर के आसपास यह चौड़ा है, ठीक है। और इसके आसपास बहुत ही प्रसिद्ध पेड़ है, जैसे चीड़ का पेड़ है, देवदार, बांज, ठीक है, बुरांश के वृक्षों ये ये घिरा हुआ है, ठीक है। और बेसिकली क्या होता है कि गर्मी के टाइम पे इसका जो कुछ हिस्सा होता है वो धीरे धीरे सूखने लगता है, क्योंकि इसमें से जो पानी का इस्तेमाल करके खेती बाड़ी की जाती है, ठीक है। और इसमें कम से कम पाँच सुरंगें बनाई गई हैं, जो इसका जो निचला भाग है, ठीक है, पाँच सुरंगों से जिसमें से बेसिकली जो तीन सुरंगें हैं वो अभी बेसिकली बंद कर दी गई क्योंकि उन सुरंगों से पानी का सिंचाव किया जाता है खेती बाड़ी के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे उत्तराखंड के कुछ प्रमुख झीलें कुमाऊं क्षेत्र की, और मैं आपको अगले पार्ट में जो गढ़वाल क्षेत्र है उसकी झीलों के बारे में और तालों के बारे में आपको बताऊंगा, ठीक है। कुछ कुंड भी बीच में मैं लेके आऊँगा कि कौन-कौन से कुंड हैं, जैसे गर्म पानी के कुंड और ठंडे पानी के कुंड, ठीक है। तो तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखते रहें और मेरे वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और अगर आपका कोई मेरे लिए सुझाव है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में आकर कमेंट करें, ठीक है। Thanks for watching.